तो हेलो गाइस, कैसे हो आप लोग? I hope कि आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Instagram reels पर, मतलब जो स्लो मोशन एडिटिंग वीडियो के साथ साथ Aesthetic जो इफेक्ट लगाए जाते हैं उनसे भी वीडियो काफ़ी अच्छी लगती है और वायरल भी हो जाती है Instagram पर। तो आज की इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि आप मतलब स्लो मोशन के साथ साथ मतलब filter, F X, A to Z चीज़ आपको समझाऊंगा, मतलब इतनी अच्छी वीडियोज़ आप बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, उसके लिए आपको ज़रूरत होगी तीन ऐप्स की। एक तो आपको अपने मोबाइल का कैमरा चाहिए जिससे आपने वीडियो शूट करी है, और वीडियो शूट करने के बाद आपको उसे एक साइड रख देना। उसके बाद आपको दो ऐप्स की ज़रूरत है। अब मैं जिस जिस ऐप्स को ओपन करूँगा वो फर्स्ट ऐप होगा, सेकंड होगा, और उन दोनों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, वीडियो शूट कर लेनी है। वीडियो शूट करने के बाद आपको सीधा चलना है अपने वी एन ऐप पर, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दूंगा। वी एन ऐप पर जैसे ही मैं गया, वी एन ऐप पर जाने के बाद आपके सामने मतलब कुछ परमिशंस आएंगी, एक या दो, उनको आपको फॉलो कर लेना, अलाउ कर लेना है। उसके बाद डायरेक्ट कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा आपको, लेकिन प्लस के साइन पर आना है। नीचे प्लस के साइन पर आते ही साथ आपको न्यू प्रोजेक्ट पर जाना है, और जो आपने वीडियो अपने कैमरे से शूट की थी जिसमें आप इफेक्ट लगाना चाहते हो, मतलब उसकी एडिटिंग करना चाहते हो, तो आपको वो वीडियो सिलेक्ट कर लेनी है। जैसे मैं इस वीडियो को सिलेक्ट कर लेता हूँ और फिर नीचे जो राइट साइड ऑप्शन दिखाई दे रहा है नेक्स्ट का, इस पर क्लिक कर लेना है। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि ये वीडियो सिर्फ मैं आपको सिखा रहा हूँ, मैं आपको एक टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा ऐसी वीडियोस एडिट करने के लिए। आपको अगर मेरी वीडियो एडिट करी हुई अच्छी नहीं लगती तो आप अपने दिमाग से और अच्छी वीडियो एडिट कर सकते हैं। मैं आपको हर एक तरीका, हर एक सब कुछ समझा दूंगा, कौन सा ऐप चाहिए कौन सा नहीं। तो इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आप देख सकते हैं ये वीडियो मैंने वैसे ही डाउनलोड करी है आपको समझाने के लिए। तो अभी आपको करना क्या, सबसे पहले तो इस वीडियो का जो म्यूज़िक है ना उसे आपको बंद करना है। अभी उस म्यूज़िक को बंद कैसे किया जाएगा, उसके लिए आपको नीचे वॉल्यूम का ऑप्शन मिल जाएगा, ये रहा। वॉल्यूम के ऑप्शन पर क्लिक करके आपको हंड्रेड से बिल्कुल कम कर देना है, इसकी वॉल्यूम नहीं रहेगी, क्योंकि हम इसमें स्लो मोशन लगाएंगे तो वो, वो जो इसका सॉन्ग है वो भी स्लो मोशन में हो जाएगा। तो आपको इसको इस तरह से बना लेना है। तो उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, आपको मतलब स्पीड, स्पीड भी कम करनी है तो इससे बहुत अच्छी स्पीड कम हो जाती है, मतलब बिल्कुल भी बेकार वीडियो नहीं लगती ना, तो ये मतलब लैग होती। तो स्पीड के ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आप इसे ऊपर की तरफ ले जाओगे तो ये वीडियो फास्ट हो जाएगी, लेकिन आपको फास्ट नहीं करनी है, आपको स्लो करनी है। तो आप इसको वहीं से थोड़ा नीचे ले जाओ, जहाँ से आपको फास्ट करनी है वहीं से ऊपर ले जाओ। तो अभी देखिए पहले ये फास्ट आई, एकदम से स्लो हो गई। तो आपको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना है कि मुझे कहाँ से स्लो करनी है, कहाँ से फास्ट करनी है, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको किस तरह की वीडियो चाहिए। तो मैं जैसे किसी भी तरह इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ।
यहाँ से आइए और यहाँ पे थोड़ा स्लो मोशन हो गया, तो आपको यहाँ से इसको ऐसे सिलेक्ट कर लेना है और ये वीडियो जो आपकी इस तरह से बन जाएगी। तो उसके बाद आपको एफएक्स चाहिए। एफएक्स बहुत ज़रूरी है वीडियो को मतलब एक अट्रैक्टिव दिखाने के लिए। तो यहाँ पे नीचे आपको एफएक्स का जो ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आप इस एफएक्स को कहीं पे भी लगा सकते हो, एंड में, स्टार्ट में, बीच में, कहीं पे भी। जैसे मैं आपको एफएक्स लगा के दिखाता हूँ फ्लैश का। देखिए फ्लैश में मतलब होगा क्या, ऐसे ही लेगा शुरू में। उसके बाद होगा जूम इन, जूम इन में कुछ ऐसा दिखेगा। उसके बाद जिटल, इसमें ऐसा मतलब बहुत सारे एफएक्स हैं, स्लाइड राइट, जूम आउट, मतलब कुछ इस तरह से एफएक्स हैं। आप इनमें से जो आपको भी पसंद आए, जो आपकी वीडियो में सही सूटेबल हो, आप वो इसमें सिलेक्ट कर सकते हो। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे इतना सिलेक्ट कर लिया इसे, तो अभी मैं इसको थोड़ा चला के देखता हूँ। देखिए ऐसे इस तरह से कुछ वीडियो स्टार्ट होगी और यहाँ पे आके थोड़े स्लो मोशन हो गई। तो मतलब काफ़ी अट्रैक्टिव वीडियो इसमें मतलब बनती है। और उसके बाद आपको करना क्या है, जो एस्थेटिक इफेक्ट्स होते हैं वो आपको दूसरे ऐप से लगाने पड़ेंगे। अगर आप यहाँ पे और एफेक्ट्स लगाना चाहते हो तो आप यहाँ पे जाके चौदह सेकंड पर भी कोई, जैसे मैं लगा देता हूँ जूम इन, तो इधर लग गया जूम इन। तो उसके बाद आपको करना क्या, टिक का ऑप्शन कर लेना है। टिक का ऑप्शन करने के बाद आपको मतलब जो ये वीडियो यहाँ से बिल्कुल कंप्लीट हो जाएगी। और यहाँ पे बहुत सारे मतलब और भी ऑप्शंस है, मिरर क्रॉप वगैरह, आपको जिस तरह से भी एडिट करनी है यहाँ से आप बिल्कुल कर सकते हो। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आपकी रियल वीडियो लगेगी यहाँ से। तो ऊपर जो राइट साइड एक्सपोर्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा है वहाँ से आपको इसे एक्सपोर्ट कर लेना है। ये रिसोल्यूशन है, आप कितनी मतलब एच डी में चाहिए, फाइव फिफ्टी पिक्सल में, सेवन सेवन ट्वेंटी पिक्सल में, तो आप यहाँ से इसे कर सकते हैं। तो मैं एक्सपोर्ट ओरिजिनल कर लेता हूँ और इसे टिक कर देता हूँ। तो जैसे ही मैंने इसको एक्सपोर्ट किया तो ये सेविंग वीडियो हो रही है। अगर आप एक्सपोर्ट ओरिजिनल करते हो तो आपकी वही वीडियो एक्सपोर्ट होगी जिसको आपने एडिट नहीं किया था, इसलिए कुछ बंदे कर देते हैं यहाँ पे गलती। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे सिंपली वही वीडियो आपको वो एक्सपोर्ट करनी है जो आपने अभी इस ऐप से, इस ऐप से करी है। एडिट जितनी भी आपने इस ऐप से करी है वो वीडियो आपको एक्सपोर्ट करनी है यहाँ से इसको बंद करके। यहाँ से आप इसको बंद करके एक्सपोर्ट करोगे तो यहाँ पे आपकी वही वीडियो एक्सपोर्ट होगी जो आपने अभी इसमें जो एफएक्स लगाए हैं, स्लो मोशन लगाया है, वो वीडियो यहाँ से एक्सपोर्ट हो जाएगी। तो ये डाउट भी आपका क्लियर कर दिया मैंने। और दूसरी बात, अभी ये एक्सपोर्ट होने के बाद हमें ज़रूरत पड़ेगी सेकंड ऐप की। अभी आपको उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप दोनों को डाउनलोड करके आराम से यूज़ कर सकते हो। और इंस्टाग्राम पर आपकी वीडियो वायरल भी हो सकती है, ऐसे एस्थेटिक इफेक्ट है जो। तो अभी आपको आना है वीटा पे, सेकंड ऐप का नाम है वीटा। जैसे ही आप वीटा को ओपन करोगे, वीटा को ओपन करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा और वहाँ पे आपको अलाउ वगैरह करने के लिए बोलेगा, तो आप अलाउ कर सकते हो। जो इनकी टर्म्स एंड सर्विस है सब अलाउ कर देनी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अब आपको करना है ऊपर न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक। जैसे ही आप न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने वो वीडियोस आ जाएंगी जिन पे आपको मतलब काम करना है, जो आपने उससे एक्सपोर्ट करी है। तो जैसे मैं ये वीडियो ले लेता हूँ बीस सेकेंड की, अभी ये यहाँ पर आ चुकी है। यहाँ पे आने के बाद भी आपको काफ़ी ऑप्शंस मिलेंगे, म्यूज़िक, टेक्स्ट, स्टॉक, रेशियो, तो ऐसे ही करके आपको यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। फिर आपको यहाँ पे फ़िल्टर वगैरह भी मिलेंगे, तो आपको यहाँ से ही मतलब जो एस्थेटिक इफ़ेक्ट्स हैं आराम से देखने को मिलेंगे। जैसे मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ फ़िल्टर, फ़िल्टर में आप जैसे ही क्लिक करोगे तो ऑरेंज, मतलब डाउनलोड करने पड़ेंगे आपको यहाँ से ऑरेंज के बाद कुछ इस तरह से, और फिर आप इनको चला के देखें, जो, जोन सा भी आपको मतलब ये लगता है कि हाँ ये तो बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे, तो आप वही लगाएं। जैसे कि ये ड्रीमी वन, यहाँ पे कुछ इस तरह का दिख रहा है पीछे, मतलब जो ऊपर आसमान बिल्कुल ब्लू हो जाता है, ऐसे बहुत सारे इसमें इफेक्ट्स मिल रहे हैं आपको, देख सकते हैं। रिटेरो, अभी रिटेरो यहाँ से चलाते हैं तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इफेक्ट दिख रहा है, कभी धूप दिख रही है कभी छाँव दिख रही है। तो इस तरह से आप यहाँ से जैसे हमने सिलेक्ट कर लिया तो, और यहाँ पे फ़िल्टर वगैरह ये सारे जितने भी आप यहाँ से लगा, लगा ही सकते हो। और आप फिर अपनी वीडियो प्ले करके देखना, आपको जिस तरह से लगे कि हाँ यहाँ पे ये फ़िल्टर ठीक रहेगा। जैसे पीछे आप देख रख येलो येलो लग रहा है, जो कि पेड़ पौधे येलो भी दिखाए जाते हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे ऑप्शंस हैं। ट्रिम आपको एडिट वगैरह करनी है, इफेक्ट, इफेक्ट में आप जाके देख सकते हैं जो सा आपको इफेक्ट अच्छा लगे आप उसे भी लगा सकते हैं। आप ये फ़नी है, नेचर है, मतलब आपको जो भी ये लगे कि हाँ यहाँ पे ठीक ये लग सकता है तो आप यहाँ से सिलेक्ट आराम से कर सकते हो। और म्यूज़िक यहाँ से लगाओगे आप, म्यूज़िक में जैसे ही आप आओगे तो यहाँ पे प्लस करने के लिए म्यूज़िक रहेगा। आप इनका मतलब खुद का म्यूज़िक भी ले सकते हो और आपके जो डिवाइस में है वो भी ले सकते हो। और उसके बाद है स्टिकर है, फिल्टर है, एडजस्ट वॉल्यूम, स्पीड, स्केल। तो दोस्तों यहाँ पे जो सबसे अच्छी बात तो फ़िल्टर ही में है, फ़िल्टर में इसमें बहुत सारे मिलते हैं। काइन मास्टर वगैरह में हमें इतने फ़िल्टर देखने को नहीं मिलेंगे जितने फ़िल्टर आप यहाँ पे देख सकते हो। देखिए आप, मतलब हर एक फ़िल्टर मिल रहा है, कलर कैसे चेंज हो रहे हैं। तो जितनी भी Aesthetic videos बनती है कुछ इन्हीं तरह के ऐप से मिलते हैं। जैसे आप देख सकते हैं ऊपर जो आसमान है बिल्कुल ब्लू हो गया है, एकदम ओरिजिनल फील आ रहा है। आप जैसे यहाँ पे राइट साइड क्लिक करके इसे सेव कर सकते हो और यहाँ से अभी आप इसे प्ले करोगे तो देखना कितना मतलब मस्त लग रहा है बिल्कुल। यहाँ पे एकदम से स्लो हो गया जो हमने उस ऐप से किया था वी एन से। तो अब दोस्तों अब यहाँ पे सिंपली आपको करना क्या, एक्सपोर्ट कर लेना ऊपर राइट साइड से, और सेविंग वीडियो होने के बाद ये आपकी इस गैलरी में आ जाएगी और वहाँ से आप इसे रील्स पर अपलोड कर सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। तो आप ट्राई कर सकते हो इस ऐप से अच्छी सी स्लोमो करके और एस्थेटिक इफेक्ट्स लगा के, हो सकता है आपकी Instagram रील्स पर वीडियो वायरल हो जाए। तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के ऑप्शन को भी टैप कर देना। तो thank you.